सभी को नमस्कार। आपके पाठ्यक्रम में पुनः आपसे बात करने का अवसर पाकर खुशी हो रही है। पहले हुए प्रशिक्षण के दौरान आप मुझे सुन चुके हैं और आज मैं एनएनईडी प्रो के अपने कुछ अन्य सहयोगियों के साथ आपसे समुदाय में शिक्षा और सशक्तिकरण उद्यमिता पर तथा आहार और पोषण में इसकी भूमिका के महत्व के बारे में बात करूँगा। इस वार्ता को तीन खंडों में विभाजित किया जाएगा, जिसमें प्रत्येक दस मिनट की रहेगी। शुरुआत मुझसे होगी। मेरा नाम है डॉक्टर ल्यूक बकनर। मैं एनएचएस में ट्रेनिंग एंड न्यूट्रिशन में जूनियर डॉक्टर हूँ और आज मैं आपसे भारत में काम करने और मोबाइल टीचिंग किचन के अपने अनुभव के आधार पर बात करूँगा। और उस मध्यवर्तन मेरे साथ काम करने वाले सहयोगी भी आज हमारे साथ हैं, काई कारगबो और संचिता बैनर्जी, जो अभी अपना परिचय देंगे और प्रत्येक इन अन्य विषयों पर 10 मिनट के लिए बात करेंगे। वो अब अपना परिचय देंगे और फिर हम शुरू करेंगे। आपकी बारी, काई।
धन्यवाद ल्यूक। तो सभी को नमस्कार। मेरा नाम काई कारगबो है और मैं एनएनईडी प्रो में एक research assistant and communication officer हूँ। मैं यूएस और पैन अफ्रीकन रीजनल नेटवर्क की को लीड भी हूँ और मेरे पास पब्लिक हेल्थ में बैकग्राउंड है। अब आपकी बारी संचिता।
नमस्कार प्रतिभागियों, मैं मोबाइल टीचिंग किचन परियोजना की प्रोजेक्ट ऑफिसर संचिता बैनर्जी हूँ। मैं भारत और दक्षिण एशिया क्षेत्र के लिए एन एन एड प्रो क्षेत्रीय नेटवर्क की डिप्टी नेटवर्क लीड भी हूँ। तो आज मैं सीधे कलकत्ता से एमटीके परियोजना के बारे में कुछ खास बातों पर आपसे बात करूँगी। शुक्रिया।
ठीक है, तो अब मैं इस सवाल से शुरू करता हूँ कि क्या आहार केवल ज्ञान और विकल्पों के बारे में है? मेरे हिसाब से इस प्रश्न का उत्तर देने का सबसे अच्छा तरीका है कि हम शुरुआत स्वस्थ रहने के लिए क्या खाना चाहिए के बारे में हमारी समझ से करें। और यूनाइटेड किंगडम के एक आहार विशेषज्ञ सर शैन मैकॉली के साथ दिए एक पिछले व्याख्यान में हमने भारतीय दिशा निर्देशों और भारत सरकार की वेबसाइटों से कुछ प्रमुख बिंदुओं को पढ़ा। ये कुछ आहार संबंधी सलाहों को सारांश में दिया गया जिसका लोगों को पालन करना चाहिए। वैश्विक स्तर पर भी समान आहार दिशा निर्देश दिए जाते हैं, जैसे प्रतिदिन फलों और सब्जियों के पाँच भागों का सेवन, संतृप्त वसा के मुकाबले असंतृप्त वसा, परिष्कृत कार्बोहाइड्रेट की जगह साबुत अनाज का चयन करना और उदाहरण के लिए सफ़ेद की जगह भूरे रंग के चावल का चयन करना, दिन में एक चम्मच से कम नमक का सेवन करना और ये, जैसा कि मैंने कहा, दुनिया भर में ये बहुत आम है और आमतौर पर हर जगह इसी तरह की सिफारिश की जाती है। इसके अलावा अलग अलग चीज़ों की मात्रा को तय करते हुए आप इन सभी का समान प्रस्ताव यूएस, यूके और भारत में भी देख सकते हैं। तो उनमें से अधिकतर जानकारी से शायद आपको हैरानी नहीं होगी। मुझे लगता है कि आपको पिछले व्याख्यान का लाभ मिला है, लेकिन इससे भी पहले ज़्यादातर लोगों को पता होगा कि उन्हें एक दिन में फल और सब्जियों के पाँच भागों का सेवन करना चाहिए। और कुछ लोगों को यह भी पता होगा कि अगर वे इसके सात या दस भागों का सेवन करते हैं तो उसके अपने अतिरिक्त लाभ मिलते हैं। और जैसा कि शेन ने चर्चा की थी, आप जो खा रहे हैं उसमें विविधता होना वास्तव में महत्वपूर्ण है। लेकिन सवाल यह है कि भारत में कितने लोग वास्तव में इन दिशा निर्देशों का पालन करते हैं? और शायद ऐसा ही है जब हम यूके और अन्य आबादी में भी देखते हैं। भारत में फलों और सब्जियों का औसत सेवन वास्तव में आज प्रतिदिन केवल साढ़े तीन सर्विंग्स है और ये केवल डेढ़ लेते हैं जो अनुशंसित मात्रा से कम है। और सबूतों के लिए आपके लिए जानना महत्वपूर्ण है कि केवल पाँच हैं। जैसा कि मैंने कहा, ये फल और सब्जियाँ खाने से प्राप्त सबसे अच्छा सेवन नहीं दिखाता है। ये सिर्फ एक लक्ष्य दिखाता है जिसकी सरकार या दिशा निर्देश निर्माताओं को उम्मीद थी कि लोग संभवतः हासिल कर लेंगे। साढ़े तीन का आंकड़ा चिंताजनक है और ये काफी कम है और ये खासकर युवा पीढ़ी और विद्यार्थियों में कम देखा गया है। इससे कभी-कभी सोचने को मजबूर होना पड़ता है कि आखिर लोगों और खासकर विद्यार्थियों को शिक्षा क्यों मिलनी चाहिए, और वे कभी-कभी ऐसे परिवारों से आते हैं जहाँ वे वास्तव में स्कूलों या विश्वविद्यालयों में जाने में सक्षम होते हैं, इसलिए दुनिया में बेहतर स्थिति पर और कम वंचित होते हैं। यहाँ तक कि ऐसे समूह भी इन समस्याओं का सामना करते हैं। तो अगर इन समूह में सेवन कम है तो इन कारकों का सामना करने वालों की स्थिति बदतर ही होगी। यहाँ ये चित्र भारत में फलों और सब्जियों की खपत को दर्शाता है और जो मैंने अभी बताया उसका ये चित्र रूप है। फलों और सब्जियों के पाँच भाग लगभग 400 ग्राम के बराबर होते हैं। यदि आप इस ग्राफ को वाई अक्ष यानी नीचे की रेखा पर देखते हैं तो शून्य से एक हजार तक जाने पर आप फलों और सब्जियों की खपत की मात्रा देख सकते हैं। हरे रंग में बॉक्स अनुशंसित मात्रा से ऊपर के स्तर को दर्शाता है, अर्थात पाँच या अधिक भाग। और फिर आप बाईं ओर देखते हैं तो ग्रे रंग की रेखाएँ ऊपर जा रही हैं, यानी उस स्तर पर जनसंख्या का कितना प्रतिशत है। तो अधिकांश भारतीय आबादी 400 से बहुत नीचे है और वास्तव में शीर्ष पर बैठे हैं जो लगभग 150 से 200 ग्राम यानी आधा है।
वास्तव में हम क्या उम्मीद कर रहे हैं और ज़ाहिर है कि इसमें थोड़ा सा ढलान है और ऐसा है कि वक्र के नीचे का क्षेत्र उससे थोड़ा अधिक होने वाला है, लेकिन ये वास्तव में एक चिंताजनक तस्वीर पेश करता है और जिसे भारतीय जनसंख्या शैली के अनुकूलन के लिए बदलने की ज़रूरत है। तो अब सवाल है कि पर्याप्त उपभोग करने वालों की संख्या इतनी कम क्यों है? मुझे लगता है कि जब हम इसे डॉक्टरों और आहार विशेषज्ञों और यहाँ तक कि सोशल मीडिया पर उन लोगों के नज़रिए से देख रहे हैं जो इस बारे में कई रायें रखते हैं कि लोगों को क्या खाना चाहिए, वे अक्सर सोचते हैं कि ये शिक्षा की कमी के कारण है। लोग नहीं जानते कि उनके लिए क्या अच्छा है या वे इसे खाना ही नहीं चाहते और इसलिए शायद उनके पास स्वास्थ्य सेवा और कुछ ऐसी चीज़ें भी होनी चाहिए जिनके बारे में लोग सोशल मीडिया पर बात करते हैं। हालाँकि मुझे उम्मीद है कि ये डॉक्टर डाइटिशियन की राय नहीं है, लेकिन वास्तव में देखें तो उपभोग का संबंध अक्सर आय से होता है। उदाहरण के तौर पर भारत में कुछ जातियाँ ऐसी हैं जिन्हें फल या सब्जी का बेहतर पोषण मिलता है और कुछ भौगोलिक स्थिति, इसलिए शहर बनाम ग्रामीण हालत, ये सभी कारक उनकी आबादी द्वारा फलों और सब्जियों के सेवन को प्रभावित करते हैं। रिपोर्ट पर नजर डालें तो 2016 में भारत की फाइटोन्यूट्रिएंट रिपोर्ट में पिचानवे प्रतिशत लोग जानते थे कि फल और सब्जियाँ फायदेमंद थीं। तो ये सिर्फ ज्ञान में नहीं बल्कि वास्तव में उन तरीकों में सुधार करने की जरूरत है जिससे हम लोगों को इसे व्यवहार में लाने में मदद कर सकें। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने कुछ मानक स्थापित किए हैं। स्वास्थ्य के सामाजिक निर्धारक, जिसमें आपकी आय, आपकी शिक्षा, क्या आप खराब परिस्थितियों में काम करते हैं या रहते हैं, और क्या आपके साथ भेदभाव किया गया है या समाज से अलग थलग पड़े हैं, समाज के साथ हैं, ये सभी कारक इसमें शामिल हैं। एक साथ आहार, अच्छी तरह से व्यायाम करने के लिए स्थानों की उपलब्धता और समय, स्वस्थ आहार का उपभोग करने और उन्हें तैयार करने जैसी चीज़ों में शामिल होती हैं और अच्छी गुणवत्ता वाली स्वास्थ्य व्यवस्था तक पहुँच जैसे कारक भी मौजूद हैं जो अंततः स्वास्थ्य देखभाल या जीवन शैली विकल्पों की तुलना में अधिक महत्व रखते हैं। तो स्वास्थ्य के सामाजिक निर्धारकों में लगभग 35 से 50 प्रतिशत स्वास्थ्य परिणामों को देखा जा सकता है। सवाल यह है कि हम लोगों को बदलाव लाने में कैसे मदद कर सकते हैं, और स्पष्टतः मैं ये नहीं कह रहा कि हमें लोगों को शिक्षित नहीं करना चाहिए। ये अभी भी बहुत महत्वपूर्ण है कि हम फलों, सब्जियों और अन्य आहार परिवर्तनों जैसी चीज़ों के लाभों पर जोर दें, लेकिन ये अपने आप में स्वीकार्य नहीं है। हमें उन लोगों को उनकी जीवन शैली में बदलाव करने के लिए समर्थन देना होगा, जो आसान नहीं है।
ये उन्हें स्थानीय सहायता समूहों के पास भेजकर संभव हो सकता है। यदि आप उस समुदाय के साथ काम कर रहे हैं जिनकी आय कम है और इस कारण से ताज़े फल और सब्जियों तक उनकी पहुँच नहीं है, तो ऐसे खाद्य पदार्थ इस काम के लिए बने फूड बैंक में उपलब्ध हो सकते हैं, जहाँ लोग दूसरे लोगों के स्वस्थ आहार सेवन के लिए अपने अतिरिक्त भोजन दान करते हैं। कुछ ऐसे खाने बनाने के समूह या वस्तुएँ हो सकती हैं जहाँ आप उन्हें खाना बनाना सिखा सकते हैं, क्योंकि पाक कला विशेषज्ञता या खाना बनाने की आपकी क्षमता वास्तव में आपके द्वारा खाए जाने वाले भोजन को काफ़ी प्रभावित कर सकती है। साथ ही इस बात का ध्यान देने की भी ज़रूरत है कि आप जिन्हें सलाह दे रहे हैं, उनके समकक्ष आपकी स्थिति बेहतर है और आपके द्वारा बताए गए विकल्प तक उनकी पहुँच नहीं है। इसलिए ऐसे स्वादिष्ट कीमती फल का विकल्प बताने का असल में कोई फ़ायदा नहीं है जिस तक उनकी पहुँच ही ना हो। इसलिए एक सरल उपाय देना ज़्यादा बेहतर होगा जो उनके आहार में एक बेहतर वृद्धि हो सकता है और अगर वे इसे अपने परिवार में शामिल कर सकते हैं तो वे एक महत्वपूर्ण सुधार कर सकेंगे। अंत में हमें असमानता और भेदभाव को दूर करने के लिए हमेशा तैयार रहना होगा और ज़रूरत पड़ने पर इसे रोकना होगा। और ये व्यक्तिगत स्तरों, सामुदायिक स्तरों और नीति स्तरों पर भी है। इसलिए इस पहलू में सरकारी नीति में बदलाव की पक्ष पोषण करना महत्वपूर्ण है। मुझे लगता है कि ये बदलाव करने का समय है और कोविड ने वास्तव में इसे उजागर किया है। दुनिया के सबसे वंचित इलाकों में कोविड 19 से होने वाले मामलों और मौतों की संख्या दोगुनी थी, जिसे देखकर बहुत दुख होता है। लेकिन यह भी दर्शाता है कि हम वर्षों और दशकों से कई अन्य पुरानी बीमारियों को कैसे देखते हैं। साथ ही उच्च आय वाले देशों में रहने वाले लोगों का जीवन निम्न आय वाले देशों की तुलना में औसतन 19 वर्ष अधिक होता है। ये एक ऐसा महत्वपूर्ण कारक है जिसे मेरी राय में हमें विश्व स्तर पर बदलने के लिए कुछ कदम उठाने की ज़रूरत है। लेकिन ये भी स्वीकार करना चाहिए कि देशों के भीतर भी उन वंचित क्षेत्रों की तुलना में उच्च आय और प्राकृतिक क्षेत्र की जीवन प्रत्याशा में भारी अंतर है। मेरे अनुसार ये समुदायों को सशक्त बनाने, उनका पक्ष समर्थन करने और उनकी सहायता करने का समय है, ताकि जो लोग कम विशेषाधिकार प्राप्त हैं, वे वास्तव में अपने स्वास्थ्य पर नियंत्रण वापस ले सकें और विकल्प चुन सकें जिनके बारे में हम उन्हें शिक्षित करते हैं। वार्ता के मेरे भाग को सुनने के लिए धन्यवाद। मुझे उम्मीद है कि इसने कुछ विचारों को प्रेरित किया होगा और आपको आहार के व्यापक पहलुओं के बारे में सोचने की समझ दी होगी। और अब हम अपनी अगली वक्ता काई कार्बगो के माध्यम से उन तरीकों के बारे में सुनेंगे जिनसे हम बदलाव करना शुरू कर सकते हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद ल्यूक। तो चलिए स्वास्थ्य के सामाजिक निर्धारकों को पुनः दोहराते हैं।
ये ऐसे कारक हैं जो व्यक्तियों और समुदायों के रूप में हमारे स्वास्थ्य को प्रभावित करते हैं। दुर्भाग्यवश, ये स्वास्थ्य संसाधन आबादी में समान रूप से वितरित नहीं हैं और इसका मतलब ये है कि लोगों के कुछ समूहों का स्वास्थ्य खराब है क्योंकि उनके पास स्वास्थ्य सेवाओं, परिवहन, शिक्षा या स्वस्थ खाद्य पदार्थों तक समान रूप से पहुँच नहीं है। स्वास्थ्य और समानता एक अनुचित प्रणाली है और इसे रोका जा सकता है और इसलिए हमें इस पर बात करने की आवश्यकता है। हम सार्वजनिक स्वास्थ्य मध्यवर्तन द्वारा स्वास्थ्य परिणामों में सुधार और स्वास्थ्य असमानताओं को दूर कर सकते हैं, क्योंकि ये मध्यवर्तन चार प्रमुख क्षेत्रों में से एक को लक्षित कर सकता है। ये हमारे स्वास्थ्य व्यवहार, भौतिक पर्यावरण या सामाजिक और आर्थिक वातावरण हो सकते हैं। आहार और भोजन विकल्प स्वास्थ्य के सामाजिक निर्धारक कैसे हैं, वे कैसे संबंधित हैं? ऐसे कई कारक हैं जो हमारे भोजन विकल्पों को प्रभावित करते हैं। इनमें से कुछ कारक जैविक और सामाजिक हैं, जबकि अन्य आर्थिक और शारीरिक हैं, जैसे शिक्षा, पोषण शिक्षा, ताज़ा भोजन और स्वस्थ खाद्य पदार्थों की लागत और उन तक पहुँच और स्वस्थ पौष्टिक भोजन तैयार करने के लिए आवश्यक कौशल भी इसमें शामिल हैं। इस प्रस्तुति में हम पोषण और स्वास्थ्य मध्यवर्तन के लिए एक केस स्टडी के रूप में मोबाइल टीचिंग किचन पर बात करेंगे। और हम इसमें शिक्षा और स्वच्छता कार्यशालाओं के माध्यम से आहार विविधता और पोषण संबंधी जागरूकता में सुधार करके अपर्याप्त आहार गुणवत्ता और संबंधित स्वास्थ्य परिणामों को संबोधित करने का प्रयास करते हैं। एमटीके को 2018 में लॉन्च किया गया था और इसमें हमने कोलकाता में दो झुग्गी बस्तियों में माताओं और बच्चों को लक्षित किया। इस मध्यवर्तन को तीन चरणों में लागू किया गया था, जिसकी शुरुआत ज़रूरतों के आकलन से हुई और दूसरा चरण था C one do one teach one कार्यशालाएँ। और अंत में सूक्ष्म उद्यम चरण, जो एक सतत प्रक्रिया है। एमटीके को लागू होने में लगभग सात महीने लगे। इस मध्यवर्तन के पहले चरण के दौरान हमारे स्वयंसेवकों ने हमारे प्रतिभागियों से सहमति प्राप्त की और कुछ जनसांख्यिकी जानकारी एकत्र की, जिसमें उनकी आयु, रोज़गार और शिक्षा का स्तर शामिल था। हमने पोषण संबंधी ज्ञान, दृष्टिकोण और अभ्यास के संबंध में समुदाय के अंतराल की पहचान करने का भी प्रयास किया और अंत में हमने मध्यवर्तन शुरू करने से पहले अपने प्रतिभागियों की वर्तमान स्वास्थ्य स्थिति और उस समूह में कुपोषण के स्तर का निर्धारण किया और इसके लिए कई संकेतकों का उपयोग किया गया था, जिनमें से एक बीएमआई था। साथ ही हमने सूक्ष्म पोषक तत्वों की कमी के लिए भी जाँच की।
कार्यशाला के दौरान हमने C one do one teach one विधि का पालन किया, जो ज्ञान को व्यवहारिक कहानी के माध्यम से स्थानांतरित करने की एक विधि है। देखिए C one do one teach one कार्यशाला व्यापक पोषण शिक्षा, खाना पकवान और स्वच्छता कार्यशालाएँ हैं। हमने एक टेम्पलेट मेन्यू का अनुसरण किया जो स्थानीय समुदाय में मौजूद सामग्रियों का उपयोग करता है। खाना पकाने के प्रदर्शन और कार्यशालाओं के अंत में हमने अपने प्रतिभागियों का मूल्यांकन न केवल ज्ञान सामग्री की उनकी स्मृति के आधार पर, बल्कि दूसरों को सिखाने की उनकी क्षमता के आधार पर भी किया। सफल उम्मीदवार जिन्हें हम अपने एमटी के चैंपियंस कहते हैं, को एक माइक्रो एंटरप्राइज बनाने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है। इससे वे न केवल अपने और अपने परिवार के लिए कुछ आय उत्पन्न कर सकते हैं, बल्कि अपने द्वारा सीखे गए सभी ज्ञान को वहाँ के समुदाय के सदस्यों को प्रेषित कर सकते हैं। ये एमटीके मध्यवर्तन का एक संक्षिप्त अवलोकन है, जो ज़रूरतों के आकलन से शुरू होकर समुदाय तक ज्ञान के प्रसार तक हैं। एक सफल मध्यवर्तन को डिज़ाइन और कार्यान्वित करने का एक महत्वपूर्ण हिस्सा मूल्यांकन प्रक्रिया है। ये वो प्रक्रिया है जो हमें बताती है कि हमारा मध्यवर्तन सफल हुआ या नहीं। क्या परिणाम हमारी अपेक्षाओं के अनुरूप थे? यदि नहीं तो क्यों? हमने क्या सीखा और भविष्य में शोध के लिए और कौन से क्षेत्र हैं? ज्ञान, दृष्टिकोण और अभ्यास प्रश्नावली का उपयोग करके एमटीके का मूल्यांकन किया गया था, लेकिन हमने शरीर के वज़न और ऊपरी बांह की परिधि में परिवर्तन को मापने का भी प्रयास किया। हमने जो देखा वो न केवल मध्यवर्तन के बाद प्रतिभागियों में सुधार और पोषण ज्ञान था, बल्कि इसके छह महीने बाद उनमें सूक्ष्म पोषक तत्वों की कमी में मामूली सुधार भी था। हमें इन निष्कर्षों की सावधानी से व्याख्या करनी चाहिए, क्योंकि हमने लोगों के इतने छोटे समूह के साथ काम किया है और इसलिए शिक्षा के लिए एक उपकरण के रूप में किचन टीचिंग की प्रभावशीलता को निर्धारित करने के लिए हमें एक शोध की आवश्यकता है। हमारे प्रत्यक्ष प्रतिभागियों से परे हम समुदाय को उनके आहार के संबंध में स्वस्थ विकल्प बनाने के लिए सशक्त बनाना चाहते हैं, जिससे उस समुदाय के सदस्यों के लिए बेहतर स्वास्थ्य परिणाम प्राप्त होंगे। वर्तमान में हम कोलकाता में पाँच मोबाइल टीचिंग किचन और 20 प्रत्यक्ष प्रतिभागियों के साथ एक समुदाय के भीतर स्वास्थ्य को बढ़ावा देने के लिए 2000 से अधिक अवसर पैदा करते हैं। आपके समय के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और अब मैं भारत में हमारी सहयोगी संचिता को बुलाना चाहूँगी, जो एमटीके को लागू करते समय हमें प्राप्त अनुभव पर आपसे चर्चा करेंगी।
शुक्रिया काई, आपने मोबाइल टीचिंग किचन की तकनीकी प्रक्रिया का बहुत अच्छे से वर्णन किया है। और प्रतिभागियों, मैं संचिता इस मध्यवर्तन के कुछ सॉफ्ट एलिमेंट्स को साझा करूँगी। जैसे कि आप जानते हैं, किसी भी मध्यवर्तन के सफल कार्यान्वयन के लिए परिपक्व और मजबूत टीम की आवश्यकता होती है और टीम के सदस्यों में कुछ विशिष्ट गुण होने चाहिए, जैसे उन्हें लक्षित समुदाय द्वारा स्वीकार किया जाना चाहिए, उन्हें लैंगिक रूप से संवेदनशील, निष्पक्ष, विश्लेषणात्मक, अपने काम के लिए प्रतिबद्ध, आशावादी, धैर्यवान होना चाहिए और सबसे महत्वपूर्ण उन्हें लक्षित समुदाय की देखभाल और उनकी भावनाओं और चिंताओं के बारे में ध्यान देना चाहिए। यहाँ तस्वीर में आप मोबाइल टीचिंग किचन की कार्यान्वयन टीम देख सकते हैं। जैसा कि काई ने पहले ही उल्लेख किया है कि सोडोटी see one do one teach one इस मध्यवर्तन का महत्वपूर्ण चेहरा है और जहाँ प्रतिभागी माताओं के जीवन में वास्तविक परिवर्तन होता है। इसमें शामिल माताओं को खाद्य पदार्थों की विविधता देखने, स्पर्श करने, संबंध बनाने और स्वाद लेने के लिए खुलापन मिलता है। यहाँ उन्होंने अपने ज्ञात भोजन और सामग्री के बारे में कई अज्ञात जानकारी एकत्र की, जो उनके स्वास्थ्य और कल्याण के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। इस सत्र में भाग लेने वाली ये माताएँ विभिन्न प्रकार की गतिविधियों से जुड़ी रहती हैं और चूँकि ये सहभागिता आधारित सीखने की प्रक्रिया है, सभी माताएँ सक्रिय रूप से विभिन्न गतिविधियों में संलग्न हैं और वे अपने अनुभव को साझा करने के लिए भी तैयार हैं। ये सीखने की एक सुखद प्रक्रिया है और वे अपने साथियों के साथ सीखने का आनंद लेते हैं और अंततः एक स्वतः स्फूर्त समावेश होता है जो वास्तव में इस पूरी प्रक्रिया में दिखाई देता है। इस मोबाइल टीचिंग किचन सत्र के कार्यान्वयन के लिए भी टीम निर्माण और माताओं के बीच साथी भावना सुनिश्चित करने की आवश्यकता है। उन्हें सुरक्षित, आत्मविश्वास महसूस करना चाहिए और प्रक्रिया निरंतर चलती रहनी चाहिए और माताओं के बीच निरंतर अपस्केलिंग की आवश्यकता होती है। तस्वीर में आप प्रशिक्षित माताओं को देख सकते हैं जो अब मध्यवर्तन की चैंपियन है। वे मंच पर हैं और उनका आत्मविश्वास स्वतः स्पष्ट है। वे अब अपनी आवाज उठा सकती हैं और दर्शकों को संबोधित करने और पोषण शिक्षा प्रदान करने के लिए खुलकर बात कर सकती हैं। सशक्तिकरण की प्रक्रिया के दौरान व्यक्ति को लचीला, रचनात्मक और मुक्त होना चाहिए, क्योंकि इस मध्यवर्तन में कोई क्रमबद्ध रैखिक प्रगति नहीं है और क्योंकि कोई संरचित और चरण दर चरण प्रक्रिया नहीं है जिसका आप अनुसरण कर सकते हैं, आपको अप्रत्याशित स्थिति के लिए तैयार रहना चाहिए और इस मध्यवर्तन में निरंतर सीखने और अनुकूलन के लिए हमेशा खुला रहना चाहिए।
और अगर यदि कभी आगे बढ़ने के लिए पीछे की तरफ़ कदम बढ़ाना पड़े तो भी तैयार रहना चाहिए। मोबाइल टीचिंग किचन पहल मूल रूप से मलिन बस्तियों से सशक्त माताओं को प्रशिक्षित करने और उनके साथियों को पोषण संबंधी जानकारी फैलाने के लिए शुरू की गई थी। लेकिन वास्तव में मध्यवर्तन के बाद और मध्यवर्तन के दौरान हमने महसूस किया कि इसने एक पोषण शिक्षक और जमीनी स्तर से शिक्षण चैंपियन बनाए हैं, जो अब परिवारों, पड़ोसियों, आम लोगों, ग्राहकों और सबसे महत्वपूर्ण अपने पुराने नियोक्ताओं को शिक्षित कर रहे हैं। यहाँ तस्वीर में आप बाईं ओर वो झुग्गी देख सकते हैं जहाँ से ये माताएँ आती हैं और वे बहुमंजिला इमारतों में दिहाड़ी मजदूर के रूप में काम करती थीं। आज वे पोषण पर शिक्षित करने के लिए इन कर्मचारियों का दौरा कर रही हैं। स्पष्टतः पोषण शिक्षा एक सार्वभौमिक आवश्यकता है। इस मध्यवर्तन का नाम भविष्य शक्ति है, जिसका अर्थ है भविष्य को सशक्त बनाना। यहाँ ये केवल एक मध्यवर्तन ही नहीं है, बल्कि ये शिक्षा सीखने और सशक्तिकरण का एक सतत चक्र है, जहाँ लिंग, निष्पक्षता और समानता को योजनाबद्ध तरीके से नहीं बल्कि एक अंतर्निहित तंत्र के रूप में संबोधित किया जाता है और हम इस मध्यवर्तन की विशिष्टता हैं। अंततः हम सशक्त भविष्य की ओर बढ़ रहे हैं। मुझे सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और आप सभी का कोलकाता में स्वागत है, जहाँ सशक्तिकरण और शिक्षा की ये प्रक्रिया चल रही है। शुक्रिया।